हाई गाइस आज हम लोग देखेंगे कि मैंने NTPC एक्जाम में पहले प्रयास में कैसे 83% आटेम कर दिये इसके अलाबा NGK section में हमें कौन सा बुक पढ़ना चाहिए लुसेन का बुक पढ़ना चाहिए या स्पीडी का बुक पढ़ना चाहिए इसके अलाबा मैज के लिए हमें क्या करना है कौन से बुक से अगर मैज करें हमें उस से कुछ chassis क्यूमन क्या और डियूंत सकता है इसके लिए कैसे T्यारी करना होगा यह वाना को देखेंगे इसके अलाबा ही जो करेंट फेसे section है इस section में 2018, 2019 या 2020 कौन सा साल का बहुत important है जो कि हर एक सीप में हमें question दिखाई दे रहा है इसके बारे में भी हम लोग इसमें बात जीत करेंगे इसके अलबा जो बहुत important चीज़ है वो है mock test क्या हमें mock test अभी करना चाहिए या mock test देना चाहिए कुछ भी अगर देना हो तो कौन से platform से देना चाहिए इनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे इसके अलाबा भी जो इंपोर्टेंट टोपिक से जो की हर एक स्चीप में उसके टॉप उस टॉपिक के questions definitely आ रहे तो कौन बात करेंगे इसके अलाबा हमारा जो ग्रूप डिये और इंटीबिसी का जो भी अभी second phase का question चल रहा एक्साम इसके अलाबा third phase या fourth phase इसमें कौन से topic important है इसका त्यारी करें कैसे इन से बारे में हम लोग details में अभी बात करेंगे तो चलिए अभी पहले question के तरब जादे ले यानि कैसे 83% attempt with 95 accuracy so चलिए हम लोग देखते हैं तो फर्स्ट बाला section है कि जिके section के लिए हमें कौन सा book पढ़ना चाहिए लुसेंट का पढ़ना चाहिए या speedy का पढ़ना चाहिए तो दरसल अगर देखें तो दोनों किताब अच्छा है लेकिन अभी जो examination हो रहा है उसमें अगर हम लोग questions को ठीक से देखें जो कि TCS अभी questions बना रहा है सो TCS के तएद question directly speedy हो या lucent हो उससे नहीं आ रहा है question थोड़ा घुमा के दे रहा है इसलिए हमें क्या करना होगा लुसेन का हो या speedy का हो जो उसका जो details भाला book है पहले उसे रीट करना पड़ेगा अगर हम लोग उसे रीट कर लेंगे उसके बाद अगर लुसेंट हो या speedy का जो भी multiple choice question है उससे प्रैक्टिस करेंगे तो इससे मुझे लगता है कि हमें बहुत सारा फाइदा देखने को मिलेगा यह वाला हो गया जी के सेक्षिन के लिए इसके इलाब आप मैस के लिए अभी क्या करें तो देखिए मैस के लिए बहुत ही बहुत कीजिए थोरली आप मॉक्टेस दीजिए कौन से चीज का mathematics का मॉक्टेस दीजिए इससे आपको 100% बहुत ही फाइदा होगा यह मेरा guarantee है इसके अलाब आप क्या मॉक्टेस्ट इंपोर्टेंट है तो देखिए मैं भी बात कर रहा हूँ कि मॉक्टेस्ट क्यों इंपोर्टें चंट इन से मैं कुछित में कुछिंव्य में कुछिंव्य गुमा फिर होता है कि हमें हैं कॉस्ब करने orange ज्यान धाह 바로 फ्याइना सेयल शता हां देछंट सब्सक्राइब Company कожу सक्वाइब घु मिले हमें हमें स्यूव्य उम्हें स्वाशिय करने में तोश्यन सब्सक्सट टाइ लेकर तुम जाओगे तो इसलिए मैस के लिए मॉक्तिस्ट बैरी इंपर्टेंट रिए नो क्वार्ट कॉन-कॉन। से टॉपीक है में बता दोगा इसके अलाब रगाशा का बाध थर रही है तो करिंड फेसमें पहले जो कोश्चन हमें देखनों का मिल रहा है तो करेंट के लिए हमें बात करेंगे तो कौन सा साल का बहुत इंपर्टेंट यह ठीक से बता नहीं जा सकता है लेकिन हां आप अगर 2018-2019 का अगर ठीक से देखके जाएंगे या और 2020 का अगर लास्ट 6 मंद का फ्रम जानुरी टू जुन अगर देखे जाएंगे ठीक है तो काम चल जाएगा बहुत इंपोर्टेंट आसे कर गूगल में जाके साच करने से भी मिल जाएगा कि टॉप 100 इवेंट आप 2019 टॉप 100 इवेंट आप 2018 ऐसे करके भी हम लोग अगर 200 से 300 कॉश्चन भी देखके जाएंगे बिसिकरी जिसमें क जाना परेगा भी उसके बाद हम बात करते हैं कि ग्रूब डी इंटीपीसी का जो अपकमिंग जो एक्सामिनेशन शिप्ट का जो कोश्चन है फेस का जो कोश्चन से उसके लिए कैसे त्यारी करें तो मैं इस वीडियो में कल में दूसरा और एक वीडियो लाओंगा उसमें हम डीटेल्स में बात करेंगे कि हमारा तैयारी कैसे हो सो डेफिनिटली मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा और बेल बटन को भी क्लिकर करके रखिएगा इससे क्या होगा कि आपको जो भी मेरा वीडियो जाएगा वो पहले मिल जाएगा तो अभी आता हो में लॉक्डवन करें समय से तो उसके बाद मैंने कैंकि मॉक टेस्ट जाता से जाता दिया मैस के लिए उसके विलाबा मैंने लुसेंट का मेरे पास स्पीड नहीं था तो मैंने लुसेंट का ईजो ओर वेस्ट बूक है यह यह लग कलरकाता है वह बहुत पहले पर लिया उसके लोग भी ऐसे करें तो आपको भी बहुत फायदा हो गया और मेरा रिजनिंग में थोड़ा बहुत अच्छा कामान था तो इसलिए मुझे कोई दिक्कत नहीं हुआ लेकिन मैं थोड़ा बहुत मुझे दिक्कत हुआ क्योंकि कुश्चन बहुत लेंदी था इसलिए मुझे 2 2-3 या 5-6 कोशिन मैंने एटम नहीं कर पाया तो टाइम के लिए भी मुझे टाइम नहीं मेला लास्ट में इसलिए मुझे नहीं कर पाया लेकिन एट्रिक कोश्चन के इससे मुझे 95 अकुरिसी डेफिनिटली इसमें आ जाएगा तो इसलिए मैं बता रहा हूं कि मॉक्टिस इस भरी इमपॉर्टिन फॉर मैथेमेटिक्स क्योंकि मैथेमेटिक्स सी जो है बो स्कोर आपको आगे बढ़ा देता है कि हां तू या प्लाक सो या थ्री मार्क सो या फाइब मक्स हो उससे आप लोग क्या होते कि दूसरे स्टुडेंट से थोड़ा आगे चल जाते फोर mathematics आप मॉक टेस्ट डेफिनेटल दीजिए और जो फ़र्मुला है मेंसरेशन का हो गया अगले दूसरा चीज़ का हो गया profit loss का हो गया boat and stream का हो गया time and distance का हो गया इसका फ़र्मुला लेंड कर जिए और मॉक टेस्ट दीजिए तो mathematics का आपका हो जाएगा रिजिनिंग का भी थोरा देख लीजिएगा रिजिनिंग का भी एक बूक आता है यह ओलो कलर का मोटा वाला बूक आता है उससे भी काम चल जाएगा क्योंकि भेंड डाइगरम आ रहा है उसके एलाबा आप आप सकता है अगर आप लोग जाता से तक पैक्टिस ने किये हो क्योंकि कोडिंग डिकोडिंग में थोरा पूछा जा रहा है बीच में तोड़ा नहीं आया था लेकिन इसके बहुत इंपॉर्टेंट है इसे हमें जरूर देख के जाना है जैसे कोशन आया थे कि साथ अप्रिका से मौतमागंदी जी कब आया थे इसके अलाव है बहुत सर ऐसे कोशन है मुझे घुमा फिरा के दे रहे इसके कहा पर गया कौन कीसे ले गया start कैसे हुआ कब हुआ क्यू हुआ इससे इसके एक माक्स वन नमबर आपका डिफिनेंट मिल चाहिए इसके अलावा important government तो अब तक जो examination हुआ है उसमें government scheme का question very very important वो आई रहा है जैसे हो गया कि बेटी बाचाओ बेटी पर हो इस scheme कब start किया गया इस type का मतले details में नहीं बता रहा है कि government जो scheme है इसके बारे हैं पूछ रहा है कि कव start हुआ या इस government scheme का objective क्या है इस पूछ रहा है कुछ भी नहीं पूछ रहा है इसके बाद national or international organization जैसे हो गया सर्क हो गया इंडिया का हो गया भी एची एल सो इन ताइप का questions आ रहा है मतलब बहुत ही easy आ रहा है आप लोग search करेंगे या किसी भी किताब में भी मिल जाएगा इन सब के बारे में government scheme के बारे में अगर में बताओ तो 2014 से 2020 तक जो जो important government scheme है उसे देख जाए अच्छा से देख जाए उससे भी कम चल जाए इसके अलाबा वर्ल हेरिटेस साइड इंपोर्टेंट डर्म स्टिक वर्ल हेरिटेस साइड का question से आ रहा है कि एक साइड दे रहा है एक घापरस्तित है या इसे किस इसने स्ताफित किया था कब स्ताफित हुआ था इस टाइब का question आ रहा है वाल हेरिटेस साइज से तो डेविनेट बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है इसके बाद रिवर रिफार साइड टाउन इडिया का भी आ रहा है बाहर का भी आ रहा है जैसे आज के सिप्ट में question आया और इंपर आर्टिकल्स का भी questions आ रहा है बहुत सारे जैसे हो गया article 368 related to what तो इस टाइब का questions आ रहा है फाइब यर प्लान से भी question आ रहा है कब स्टार्ट हुआ इस टाइब कोशन आ रहा है उसके बाद power plant project आ रहा है first in man and woman इसका question बहुत important है एक ना एक चीज़ आ रहा है यह वाला question ज्यादा तर क्या हो रहा है कि current future section में चला जा रहा है कि इस country का first prime minister कौन है first woman prime minister कौन है इस टाइब का question उसमें घुजर है first in a man and woman का question और space technology का भी question बहु देख सकते हैं गगन यान चद्रयान इस टाइब का questions आ रहा है mom so question related to isro अच्छे से देख ली जाएगा details में जो भी चीज़ अपलग देखिएगा इसका question मत किजिए directly are important question related to isro ऐसे सर्च किजिए आप पहले details में पढ़िए details में पढ़ने के बाद इसका question question solve किजिए तब देखिएगा आप जब examination देने जाएंगे confidence अलेगी होगा और उससे एक नब मतलब एक भी question इसे नहीं होगा कि आप लोग नहीं कर पाए उसके बाद आता है इन्वेंशन का रहा है question discovery human disease इस अब को मुन में कि पहले से भी इस टाइब का question आएगा बहुत ही important topic है आता ही है तो इसका भी देख लीजेगा कि उसके बाद आता है human body human body का भी question बहुत importantly आ रहा है brain आ रहा है blood का question आ रहा है appointment बहुत ही important है इन्हें बताया है का अब बताया है प्लोग 2019 का देख लीजेगा उसके बाद गौवर्नर जेनरल का भी question बहुत सरा पूछा जा रहा है यह से पंच्छाइज राज को किसने साभ पंच्छाइज्डरा system कब स्टार्ट हुआ इसके गौवर्नर जेनरल में कौन सब गोवर्नर जनरल था जब कि मोगल डैनिस्टी कंव है इसका ताइम पुंसा था साल श्राइद तो इस om लोग डियेً डिप करना। उसके बाद question item किजिए उसके बाद Indian National Congress का भी आ रहा है कि बहुत important question ब्रैंड इंबसेटर को question आ रहा है इंडियन Constitution इंपोर्टेंट इस विद्धिम उसके इलाबा भी मैं बता दू तो जो जो एवर्ड से 2019 का very important है 2020 का बहुत कमार है last three month का अगर आप लोग देखे जाएंगे तो भी हो जाएगा लेकिन 2019 का देख ली जाएगा और इसके हिलाबा मैं एक चीज़ बता देता हूँ जो एवर्ड से जैसे हो गया FIFA World Cup तो आपकमिंग FIFA World Cup का वोगा या जो FIFA World Cup जो अल्रेडी हो चुका है उसका भी जितना भी डीटेल से बहुत देखके जाएगा क्योंकि 2016 का भी question इसमें आ चुका है आपकमिंग एग्जामिनिशन आप सुरी आपकमिंग जो भी स्पोर्स इवेन है उसका भी देख लीजाएगा और जो हो चुका है उसका भी डीटेल में देख लीजाएगा उसमें इंडियान का participation कौन-कौन का कौन-कौन किये थे उसमें कौन-कौन से इसमें ने गोल्ड आवर्ड जीता था यह सब के बारे में देख लीजाएगा तो इससे आपका काम बन जाएगा मुझे जैसा लगता है कि अगर इस सब टॉपिक अगर आप आपको डीटेल से में देखेंगे अगर थोड़ा थियोरी बेस्ट अगर पर लेंगे उसके बाद इसलिए तो चलिए वीडियो बॉल्ड लेंदी हो जा रहा है तो मैं आध यह पर इस चार्ट यह बर सेश कंपना खतम कर देता हूं तो बने रही है वीडियो इस टाइप के वीडियो में से सब्सक्राइब कर लिजेगा और कॉमेंट में बताएगा कि आपका कोई भी कोशें मतलब एग्जाम है और गुरूब डी भी आ रहा है एग्जामिनिशन तो इसके त्यारी क्यासे करें तो इसके बारे में आप चैनल में बने रही है और जो भी कुश्चिन हो वो दे दे रही हैगा तो थैंक्यू पूर वाचिंग मैं वीडियो अ क्दूड़ क्द़ी कि आपरो भी कोशें शुरूब वो देंक्या अपरो प्यूब एग्जाग से तो अपरो